हेलो दोस्तों, नमस्कार, I am JK. आज हम आपको बताने वाले हैं nomenclature of the bearing with example. Example के साथ में आप देखेंगे जो भी लेटर है bearing का उसका वैल्यू कितना है, उसके साथ में जितने भी सफिक्स लगे हैं, प्रीफिक्स लगे हैं, W three three, M B, K, इन सभी का मतलब क्या होता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज हम लेंगे दो एग्जाम्पल। दो एग्जाम्पल के साथ में आशा करते हैं आपको पूरा क्लियर इन्फॉर्मेशन पता चल जाएगा bearing के नॉमेनक्लेचर के बारे में। तो पहला हम एग्जाम्पल लिए हुए हैं Spherical roller bearing है। Spherical roller bearing का जो सीरीज है two two three two two E one A K M A T four one A. तो इसके पहले वाले में वीडियो में हमने देखा जो सीरीज है टू टू थ्री और टू थ्री थ्री, तो ये मीडियम ड्यूटी है पहला और दूसरा हैवी ड्यूटी है। क्यों? अब देखते हैं कि जो टू है तो टू क्या बताता है कि पहला जो लेटर है वो बताता है bearing किस टाइप का है, तो टू है मतलब Spherical roller bearing है। क्लियर। जो दूसरा सीरीज है टू और यहाँ पर थ्री आ रहा है, टू आ रहा है मीडियम है और थ्री आ रहा है देखिए हैवी ड्यूटी हो गया। क्यों? जो टू है, टू का जो विथ है वो देखिए एट्टी एम एम है और वही जो थ्री है उसका विथ है कितना नाइन्टी टू पॉइंट वन एम एम। तो मतलब इसका जो bearing का विथ है वो थ्री के केस में ज़्यादा हो गया और वन के केस में देखिए फिफ्टी है, सबसे कम है। तो इसका वन टू थ्री के सीरीज में यहाँ पर वन टू थ्री जैसे जैसे सीरीज बढ़ता जाएगा bearing का विथ बढ़ता जाता है। तो ये हैवी ड्यूटी हो गया। जो तीसरा है, तीसरा लेटर वो बताता है आउटसाइड डायमीटर। तो आउटसाइड डायमीटर अगर थ्री है तो थ्री के केस में क्या है टू फोर्टी एम एम है। अगर ये टू रहता तो वो bearing का आउटसाइड डायमीटर ओनली टू हंड्रेड रहता। तो जैसे जैसे सीरीज वन टू थ्री फोर बढ़ रहा है देखिए उसका वैल्यू भी बढ़ रहा है। तो थ्री के केस में इसका कितना है टू फोर्टी एम एम है। और जो लास्ट का टू जी डी छोटा है वो बताता है bearing का बोर कितना है। तो bearing का बोर आप देख सकते हैं वहाँ ट्वेंटी टू इंटू फाइव, अगर फाइव से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो वो बताता है हमारा bearing का बोर या शाफ्ट का डायमीटर। इसी से ही हम bearing देख के ही बता देंगे कि शाफ्ट का डायमीटर कितना होता है। अगर शाफ्ट का डाया पता है तो उससे bearing का पता चल जाता है। तो इतना जानकारी होना जरूरी रहता है। अब आता है इंटरनल bearing और केज डिजाइन। अब इसका जो केज डिजाइन है, मान लीजिए ये bearing है तो bearing के इनसाइड में जो केज लगे हुए हैं, ये केज का डिजाइन किस टाइप का है। ये केज देखिए यहाँ पर स्टील टाइप का है, यहाँ पर ब्रास टाइप का है, ठीक है। और ये जो केज का इंटरनल कंस्ट्रक्शन होता है ये इस टाइप का है। तो इन सभी का अलग-अलग नॉमेनक्लेचर होता है, तो उसी के हिसाब से सफिक्स और प्रीफिक्स लगा रहता है। तो हमारा जो के है ये बताता है टेपर्ड बोर। टेपर्ड बोर में क्या रहता है, तो bearing दो टाइप का रहता है, एक स्ट्रेट बोर है, इवन डिजाइन सिलेंड्रिकल बोर है। इसका जो इनर रेस है वो टोटल स्टेट रहेगा, टोटल स्टेट है। और वही जो के अगर है बेयरिंग सफिक्स में तो उसको समझना चाहिए वो टेपर बोर है। तो टेपर बोर में देखेंगे स्लाइटली वन इस टू ट्वेल्व के रेशियो में स्लाइटली टेपर रहेगा और इसकी फिक्सिंग करने के लिए, इस बेयरिंग का फिक्सिंग करने के लिए हमको एडाप्टर स्लीव लगाना पड़ता है। अगर के के साथ में थर्टी लिखा हुआ है तो उसका जो टेपर पोर्शन है वो वन इस टू थर्टी है, ये आपको जानना जरूरी है। ये बेयरिंग है, इसका विथ बी है, आउटसाइड डायमीटर ये डी है, ये चेक किया जाता है, ठीक है। ये Spherical रोलर डबल बेयरिंग आपको दिख रहा है, इस स्लाइटली मिस अलाइनमेंट झेल सकता है। तो के क्या हो गया, टेपर बोर है। E one J P A, E one J P A ये बताता है कि स्टैम्प्ड स्टील केज, जो केज है वो स्टैम्प्ड केज है, आउटर रिंग गाइडेड है। तो ये जो है स्टील केज है वो स्टील का बना हुआ है, ये स्टील है। और वही अगर ओनली ई वन रहेगा तो वो bearing O D less than three twenty M M और J P A cage standard रहेगा। तो मतलब J P A cage standard है, मतलब वो स्टील केज ही है उसका। और E one A M A है, अगर एम ए, एम ए का केस है, यहाँ पर देखिए एम ए आ रहा है, एक तो टेपर बोर बता दिया है, ये हमारा स्टील केज बता दिया, एम ए है तो एम ए हमारा क्या बता देगा कि जो मशीन्ड ब्रास केज है, जो केज है वो मशीन्ड है और ब्रास का है, इस डिजाइन का रहेगा तो वो एम ए हो जाएगा, ब्रास का होगा। क्लियर, एम ए है तो ब्रास का होगा। ई वन ए एम है, मशीन ब्रास केज है, रोलर गाइडेड है, जो रोलर है वो गाइडेड टाइप का है। ए एस एम ए है, मशीन ब्रास केज है, जो केज है वो मशीन्ड है और ब्रास का है। आउटर रिंग गाइडेड है, लेस देन थ्री ट्वेंटी एम एम है। ओ डी ये जनरली टू थ्री थ्री सीरीज वाले ओनली के लिए होता है। ए एम ए है वो ग्रेटर देन थ्री ट्वेंटी, जो आउटर रिंग गाइडेड है वो थ्री ट्वेंटी एम एम का है और वो टू थ्री थ्री सीरीज के लिए होता है। तो ये सफिक्स को जानना ज़रूरी है और इसके साथ में अगर ये आपको पता रहेगा तो आराम से पता कर सकते हैं वो टेपर बोर है कि स्ट्रेट बोर है कि जो उसका केज का कंस्ट्रक्शन कैसा है वो पता चल जाएगा। एडिशनल कुछ भी दे देते हैं, टी फोर्टी वन ए है तो उसका मतलब क्या होता है, special feature for vibratory application की। अगर ये हमारा Spherical roller bearing किस कहीं वाइब्रेटरी एंड बैलेंस मोटर की सीरीज में फिक्स है कहीं पर तो वो स्पेशल टाइप का फीचर शो कर देता है। अगर हाँ, एक बेयरिंग Spherical roller bearing में ही आप देखते होंगे E C three W three three, E तो हो गया हमारा स्ट्रेट बोर है no doubt, C three, C three बता रहा है उसका C3 clearance है, और डब्ल्यू थ्री थ्री बता रहा है कि ये लुब्रिकेशन करने के लिए जनरली क्या है कि W three three oil lubrication system के लिए ही ज़्यादा यूज होता है, ग्रीस में नहीं यूज होता है। अगर ऑयल बेस बेयरिंग है, बेयरिंग के इनसाइड में लुब्रिकेशन जो है वो ऑयल है, तो वहाँ पर क्या है डब्ल्यू थ्री थ्री मतलब वन ट्वेंटी डिग्री पे ऐसा तीन होल होगा।
तो तीन होल होने से क्या है कि इनसाइड में आराम से आयल जा सकता है, तो ये लुब्रिकेशन में ज़्यादा फ़ायदा करता है। अब दूसरा केस लेते हैं सिलेंड्रिकल Roller bearing. तो ये पहला लेटर है, पहला क्या है, डबल एन और एन। एन है तो वो single row cylindrical roller bearing है। जो एन है ओनली एन रहेगा तो single row cylindrical roller bearing रहेगा। और वही अगर डबल एन है तो double row cylindrical roller bearing रहेगा। तो डबल एन के केस में वो डबल रो रहेगा। ये यहाँ पर सिंगल है, ये एन है और ये देखिए यहाँ डबल है तो ये double row cylindrical roller bearing रहेगा। थ्री है, थ्री बता रहा है हमारा कि वो विथ सीरीज है, कि उसका विथ कितना है। थ्री है तो जो बेयरिंग का विथ है वो थर्टी फोर एम एम है। थ्री है तो बेयरिंग का विथ है वो थर्टी फोर एम एम है। अगर यहाँ टू रहेगा तो नाइनटीन एम एम रहेगा। तो जनरली थ्री ही रहता है सिलेंड्रिकल Roller bearing में, आप देखेंगे तो थ्री के सीरीज में ही रहेगा, उसका विथ है थर्टी फोर एम एम। जो जीरो है वो जीरो डायमीटर सीरीज बता रहा है। जीरो के केस में जो बेयरिंग का आउटसाइड डायमीटर आप बेयरिंग में देखेंगे तो वो थर्टी एम एम रहेगा। और जो सेवनटीन बताता है वो बताता है बेयरिंग का बोर। सेवनटीन इंटू फाइव अगर कर देंगे तो हमको सीधा बेयरिंग का बोर पता चल जाएगा या शाफ्ट का डाया पता चल जाएगा। तो सिलेंड्रिकल Roller bearing का एग्जाम्पल देखते हैं। Spherical roller bearing है, इसका एक केज का कंस्ट्रक्शन आप देख सकते हैं, सेम यही बेयरिंग है। इसमें ही ग्रुप कटा हुआ है, इसमें ही सिलेंडर का मूवमेंट रहता है। सिलेंडर जो रोलर है आपस में टकराने ना पाए इसके लिए देखिए एक स्पेशल टाइप का केज है। केज में ही यहाँ पर जो सीलिंग है वो मेटेलिक सीलिंग है, रबड़ की सीलिंग है, उसका भी डिजाइन है। देखिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप का आपको दिखने को मिल रहा होगा। Roller bearing है, इसका देखिए केज है, ये ब्रास का है, कहीं स्टील का है, और जो आउटसाइड सील है वो रबड़ का सील है, कोई मेटेलिक सील है। तो इसी से ही जो प्रेफिक्स सफिक्स होता है यही बताता है। अगर मान लीजिए कोई भी सिंबल नहीं है डिजिग्नेशन में कि वो सील कैसा है तो नॉर्मली ही केज रहेगा, उसमें कोई भी सील मेटेलिक या रबड़ का सील नहीं रहता है। वो जनरली वो केज रहता है S U J two steel का ही रहता है। अगर वही अगर आर एक्स एच है, यहाँ पर जो सील है आर एक्स एच है तो मतलब हीट रेजिस्टेंट स्टील रहेगा, जो उसका लुब्रिकेशन के लिए बाहर साइड में सील रहेगा वो हीट रेजिस्टेंट स्टील का एक रिंग रहेगा और सेरेमिक रोलिंग एलिमेंट रहेगा उसके सिंगल रो में। और अगर आर एक्स है वो हीट रेजिस्टेंट स्टील रहेगा, एस एच एक्स और रिंग एंड रोलिंग एलिमेंट और सिंगल रो में रहेगा, सिंगल रो एक साइड में। अगर टू आर एक्स है मतलब दोनों साइड में हमारा रहेगा। आर एस है, ओनली आर एस है तो मतलब बेयरिंग स्टील है, एस यू जे का ही रहेगा जो सील है उसका। अगर टू आर एस रहेगा तो दोनों साइड में सील रहेगा। तो ये ओनली सीलिंग पर्पज के लिए है। इसका आप देख सकते हैं यहाँ पर सील के लिए देखिए, ये देखिए अपना रबड़ का सील है, तो यही सब बताता है। और अगर यही मेटेलिक रहेगा तो मेटेलिक सील है। उसके बाद में एक रिटेनर रहता है। रिटेनर, रिटेनर मतलब वही केज। केज किस किस टाइप का है, एम आर है तो रोलर गाइडेड मशीन्ड ब्रास का रहेगा, एम आर है, देखिए ब्रास का है, ये एम आर का केस है। TP outer ring guided PEEK resin का केस रहेगा। अगर टीबी है तो रोलर गाइडेड फेनोलिक रेजिन का केज रहेगा। एमबी है तो एमबी के केस में क्या है, roller guided machine brass cage रहेगा। कहीं का देखिए एमबी दिखता है तो एमबी के केस में क्या है कि ब्रास का केज रहेगा, कि के टाइप का है, ई टाइप स्ट्रेट बोर है कि टेपर बोर है, इसमें भी वही आता है स्ट्रेट बोर टेपर बोर। तो के आर वही बता रहा है कि वन इस टू ट्वेल्व के केस में है, अगर नहीं है तो सीधा स्ट्रेट बोर है। ई फोर्टी फोर लुब्रिकेशन बता रहा है, ई फोर्टी फोर है कि चार जगह हमें लुब्रिकेशन का पॉइंट दिया रहेगा। Outer ring with machine lubrication groove and hole, उसमें होल रहेगा। C C one, C C zero, C C G, ये clearance बताता है कि सी सी जी है स्पेशल radial clearance है, सी सी जीरो है standard clearance for tapered bore है, standard clearance for cylindrical bore है। तो ये clearance पता चल जाएगा। अब जो उसका मशीनिंग सरफेस है वो प्रिसीजन किस क्लास का है, पी टू है तो I S O class two का है, पी फोर है I S O class four का है। तो ये इस टाइप का नॉमेनक्लेचर आता है Spherical roller bearing में। तो ये Spherical roller bearing आप देख रहे हैं कैसे ही रोलर इनर रेस में इस टाइप का ग्रुप कटा हुआ है। ये देखिए इस स्लाइटली ये ग्रुप कटा है लुब्रिकेशन पर्पज के लिए, यहाँ से लुब्रिकेशन फिल्म जनरेट होता है इसके ऊपर में और इस ऑयल पैसेज जाता रहे तो ये उसके लिए हेल्पफुल रहता है। और उसका जो टॉप रेस है, आउटर रेस है, देखिए स्ट्रेट है, मतलब स्लाइटली मिस अलाइनमेंट भी वो झेल सकता है। और जो रोलर है इसी ग्रुप में चलेगा, मतलब जो इनर रेस है उसका मूवमेंट बिल्कुल नहीं होगा, आउटर रेस का स्लाइटली मूवमेंट हो सकता है। यही आउटर रेस हमारा बेयरिंग हाउसिंग में स्लाइटली मूव करता है।
आशा करते हैं दोस्तों आज आपको अच्छी खासी जानकारी हासिल हुई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को जरूर हिट कीजिएगा जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। हमारा मोटिवेशन बढ़ता है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।